हाँ जी, आपकी सीबीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम की डेट शीट जारी हो चुकी है। चार मई से दस जून के बीच होंगी दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षाएँ। एक मार्च से शुरू होगा प्रैक्टिकल एग्ज़ाम और पंद्रह जुलाई तक जारी हो जाएगा रिजल्ट। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने गुरुवार इकतीस दिसंबर को सीबीएसई दसवीं बारहवीं परीक्षा का स्केड्यूल जारी कर दिया है। जारी शेड्यूल के मुताबिक परीक्षाएँ चार मई से दस जून के बीच आयोजित की जाएंगी, जबकि प्रैक्टिकल एक मार्च से शुरू हो जाएंगे। वहीं परीक्षा का रिजल्ट पंद्रह जुलाई तक जारी कर दिया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिए आयोजित हुए लाइव वेबिनार के दौरान परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर दिया है। स्टूडेंट्स और टीचर्स का उन्होंने आभार जताया है। वेबिनार के दौरान केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने कहा कि चुनौती के समय भी स्टूडेंट्स और टीचर डटे रहे। कोरोना के समय छात्रों ने पूरे मनोबल के साथ परीक्षाएं दी और हम सब ने मिलकर साल बर्बाद होने से बचाया। अब हम आने वाले सेशन की तैयारी में जुटे हुए हैं। ऑनलाइन क्लास और टीवी चैनलों के माध्यमों से सभी बच्चों तक शिक्षा पहुंचा रहे हैं। उन्होंने कहा, सीबीएसई ने कोरोना महामारी के कारण पढ़ाई को नुक्स, पढ़ाई को हुए, पढ़ाई में हुए नुकसान को देखते हुए दसवीं बारहवीं के सिलेबस को तीस फीसदी की कटौती के साथ लॉन्च किया है। इसमें छात्रों को काफ़ी राहत मिलेगी। ऑनलाइन क्लासेस के जरिए पूरी होगी पढ़ाई। शिक्षा मंत्री ने कहा, कोरोना काल में अभिभावक भी पीछे नहीं रहे, टीचर भी योद्धा बनकर आगे आए। कोरोना के कारण पढ़ाई में आए गैप को ऑनलाइन क्लासेस के जरिए पूरा किया गया। हालांकि कुछ छात्र छात्राएं ऐसे भी थे जिनके पास ऑनलाइन शिक्षा उपलब्ध नहीं थी। ऐसे में छात्रों को डीटीएच के जरिए टीवी और रेडियो के द्वारा पढ़ाया गया। कोरोना काल में हुई दुनिया की सबसे बड़ी परीक्षा। निशंक ने कहा कि मुझे गर्व है कि कठिन समय में भी शैक्षणिक गतिविधियां चरमराई नहीं। हम टीचर स्टूडेंट से लगातार संवाद करते रहे। देश के तैंतीस करोड़ छात्रों में से पच्चीस करोड़ छात्रों ने ऑनलाइन पढ़ाई की। कोरोना काल में दुनिया की सबसे बड़ी परीक्षा जी मतलब कि जे ई ई और नीट हुई। उन्होंने ये भी कहा कि पहले हम जहां मोबाइल सिर्फ दोस्तों से बात करने के लिए प्रयोग करते थे, अब उसी मोबाइल से बच्चे लेसन सुनते हैं। टीवी को जहां पहले मनोरंजन के लिए देखा जाता था, अब वहीं बच्चों को पढ़ा रहा है। स्टूडेंट्स और टीचर्स से भी उन्होंने बातचीत की कि इससे पहले केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने 10 दिसंबर और 22 दिसंबर को स्टूडेंट्स और टीचर्स से लाइव वेबिनार के जरिए बातचीत भी की थी। बातचीत के दौरान उन्होंने बताया कि बोर्ड परीक्षाएं फरवरी 2021 तक आयोजित नहीं कराई जाएंगी। हालांकि फरवरी के बाद ये परीक्षाएं ऑफलाइन मोड में ही आयोजित होंगी। परीक्षाओं को लेकर जारी उलझन और भ्रम की स्थिति को देखते हुए केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने कहा कि तारीखों की घोषणा होने से जो स्थिति है स्पष्ट हो जाएगी। साथ ही सभी को आश्वस्त कराया जाता है कि परीक्षा से जुड़े सभी फैसले आपके हित और भविष्य को ध्यान में रखकर ही लिए जाएंगे। तो आपकी डेट शीट आ चुकी है, तो आपकी जो भी तैयारी है ऑनलाइन की है, ऑफलाइन की है, अपने सेल्फ स्टडी की है, उसको कंटिन्यू करते रहिएगा। एक घंटे पहले की ये खबर है, डायरेक्ट हमने वेबसाइट से आपको ये न्यूज़ प्रोवाइड करा दी है वीडियो फॉर्म में। तो आपको कैसा लगा है वीडियो ज़रूर बता दीजिएगा। लाइक कमेंट शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो वॉच करने के लिए।